आज की वीडियो में आपके लेकर आएं हैं ITI प्रसिक्षण अधिकारी भरती परिच्छा के Question Paper का Solution लेकर के इस वीडियो में आपको Solution के साथ-साथ Conceptual Explanation मिलेगा मतलब सिर्फ Question का सही आंसर नहीं बताएंगे आपको उसके पीछे का Reason भी समझाएंगे कि इसका आंसर अगर ये है तो क्यों है इससे आपको फायदा ये होगा कि आपको उस टॉपिक की Complete Preparation हो जाएगी और आपके आने वाले एक्जाम में आपको Help मिलेगी Hello Everyone, Welcome to the Engineering Arena of Arohan ये वीडियो आपके लिए लेंदी नहो जाए इसके लिए हमने इस वीडियो को चार पार्ट में डिवाइड किया हुआ है ये पूरा Question Paper का सॉल्यूशन आपको चार पार्ट में मिलने वाला है तो इसके लिए आप हमारे चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लिए ताकि आपको वीडियो खोजने में कुछी तरीकी की परिशानी ना हो साथ ही आप अगर इस Question Paper को पीडियो फॉर्म में डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसके लिए आप डाउनलोड कर लिए हमारा एप लिंक आपको रिचे दिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा हमारे एप में Free of Cost में आपको Free Study Material Section के अंतरगत ये Question Paper मिल जाएगा आप वहां से इसको डाउनलोड कर सकते हैं उसके अलावा हमारे एप में आपको अलग-अलग सब्जेट के Free Test भी मिलेगा जो आपके Further Examination के प्रिशन में help करेगा तो हमारा एप डाउनलोड करना आपके लिए एक विनिन सिच्वेशन देता है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है डाउनलोड जरूर कर लीजे Competition Exams की तयारी के लिए आप लोगों को जिन भी तरीके के Resources के Requirement है आपको लगता है कि आपको एक Particular ये चीज़ चाहिए कोई Course चाहिए, Study Material चाहिए, Test Series चाहिए कोई Video Course चाहिए आपको तो आप हमको हमारे Comment Section में जरूर बताइएगा हम कोशिश करेंगे कि आपके लिए जो जरूरत आपको महसूस हो रही है वो हम आपको Provide कर सकें आगे इस Question Paper के Solution के लिए आपको अंजुल्चर की आवाज सुनाई पढ़ने वाली है तो चलिए सीधे चलते हैं Question Paper की तरह Question No.26 Which of the following IE Rules stand for Danger Notice? निम्मे से कौन सा IE नियम खत्रही की सुचनाओं के लिए है IE Rule 45, IE Rule 43, IE Rule 35, IE Rule 42 अब यहाँ पर देखिए इस Question में basically बात हो रही है कि IE Rules हमें निकालना है for Danger Notice के लिए ठीक है? तो basically जो हमारा Indian Electricity Rule 35 है ठीक है? That is stand for Danger Notice That is stand for Danger Notice ठीक है? तो जदी हम बात करें इसमें तो कहीं पर भी जहाँ पर Medium, High and Extra High Voltage Installation हमारा होगा वहाँ पर हमें Precautionary हमें Sign वहाँ पर देना होता है for the sake of safety clear है? तो जदी आपने कभी गौर किया होगा कहीं पर भी जहाँ पर आपको Medium, High, Extra, High Voltage Installation Line कहीं पर देखेंगी तो आपने कभी देखा होगा ऐसा कुछ वहाँ पर एक Skull के रूप में, खोपड़ी के रूप में वहाँ पर रहता है, एक हड़ी का ऐसा कुछ Symbol वहाँ पर रहता है ठीक है? Danger Sign लिखा होता है तो यही Symbol जो आपने कई बार देखा है इसी के बारे में यह कौन से Rules के तहत आता है तो इस Question का जो Answer है वो होना चाहिए Option C I.E. Rule 35 Question No. 27 Calculate the percentage sleep in a 3-phase induction motor having 6 poles with a frequency of 50 Hz rotating with actual speed of 960 RPM 3-phase induction motor में परतिशल स्लीप की गढ़ना करें जिसमें 50 Hz की आवरिती के साथ 6 धुरू हैं जो 960 RPM के वास्तवी गती के साथ घुमते हैं ठीक है? Option A 2%, 3%, 4%, 5% तो सबसे पहले Question इदी हम गवार का नहीं है आपर तो हमें बोल रहा है कि Find the percentage slip in 3-phase induction motor जिसमें number of poles हमें दिये होए 6 frequency दिये है 50 Hz और जो rotating speed है वो कितना है? 960 RPM हम बोल रहा है तो slip इदी हमें निकालना है तो we can find the percentage slip will be given as the synchronous speed we can define the synchronous speed minus rotor speed divided by the synchronous speed तो question में हमारे पास 960 हमारा क्या दिया हुआ है rotor का speed दिया हुआ है तो जिदी हमें निकालना है synchronous speed तो इस विल बी given by the formula 120F by P तो जिदी हम value put करेंगे 120 into supply frequency दिये होए 50 Hz supply frequency 50 Hz और number of poles दिये होए 6 तो यहाँ पस आप solve करेंगे तो यह आजाएगा आपका 1000 RPM clear now you will put this value here so synchronous speed is 1000 minus rotor speed दिया हुआ है 960 divided by 1000 तो इसको आप solve करेंगे so you will find the percentage slave will be 4% so इस question का जो answer होना चाहिए that will be option C 4% question number 28 which is correct for single phase supply comparison to three phase supply three phase supply की तुलना में single phase supply के लिए कौन सा सही है low cost machinery in single phase low reliability required less amount of conductor material better power factor and efficiency basically इस question में हमें बोल रहा है कि यदि हम single phase यदि हम single phase जो यदि हमारा आपके लिए खार्यान करोड़ा तो इसमें अड्वांटेज हमारा क्या निकल के आ रहा है या फिर जो में जो पॉइंट है हमारा single phase का इन comparison three phase भूह में देखना है तो low cost machinery in single phase low reliability required less amount of conductor material better power factor and efficiency यदि हम जाएंगे definitely जो amount of जो हमारा जो copper requirement होगा यदी है हमारा country the copper का बना हुआ है तो तो उसकी जो requirement होगी वो क्या हो जाएगी that will be less that will be less so is question का जो answer होना चाहिए that will be the option c required less amount of the conductor material question number 29 what happens to the solar cell if the intensity of light is low यदी प्रकाश की तिवरता काम है तो sour cell का क्या होगा output increases, output decreases, output remains same, no output in the cell अब बोल रहे हैं कि यदी solar cell जो है यहाँ बात हो रही है solar cell की solar cell if the intensity of light is low आपको मालूम है solar cell basically it is a kind of voltage cell जो क्या कर रहा है हमारा light energy किसमे convert करेगा यदी हम बात करें यहाँ पर solar cell का, तो solar cell basically क्या करेगा यहाँ पर जो भी light energy होगी क्या करेगा उसको convert करेगा, electrical energy clear, अब यदी light ही हमारा main source है जिस पर depend करेगा amount of intensity produced तो यदी light की value ही down हो जाएगी, तो जो हमारा solar cell का output होगा वो भी क्या हो जाएगा, वो भी कम हो जाएगा इसलिए इस question का जो answer है वो होना चाहिए, option B, output decreases as the intensity of light is getting low question number 30, what is the formula to calculate the resonant frequency is in oscillator circuit, एक दोलन्द circuit में अनुनाद आवरती का गढ़ना करने का सुतर क्या है formula based problem है, तो यहां बोल रहा है कि resonant frequency निकालने का formula क्या है भाई, that is the option D, यहां देखेंगे आप, जो दिया हुआ है, option D, इस question का answer होना चाहिए resonant frequency equal to 1 upon 2 pi under root, I will see, question number 31, what is the effect if shunt field resistance is above critical resistance value in DC generator, यदि shunt field पतिरोध क्रांतिक पतिरोध मान से उपर हो जाए, तो DC generator पर क्या प्रभाव होता है output voltage is pulsating, output voltage is abnormal, generator builds up voltage, normally generator fails to build up voltage, this is, problem belongs to DC generator, यहां बोल रहा है, if the shunt field resistance is above critical resistance, यदि यहां बात हो रही है, यदि shunt field resistance की value, जो हमारा critical resistance है, यदि उससे ज्याजा हो जाए, तो क्या होगा, तो जो voltage built up होता है, DC generator में, उसकी कुछ required conditions होती है, उस conditions में, यह important होता है, कि जो total हमारा circuit का, जो resistance है, जो filter resistance है, जो filter resistance है, वो less होना चाहिए, उसी condition पर generator जो है, वो voltage built up कर सकता है, लेकिन इस condition पर बोल रहा है, shunt field resistance is more than, क्या बोल रहा है, more than, तो उल्टा हो जा रहा है, तो इसलिए यहां पर generator will fails to build up the voltage, तो इस question का जो answer है, वो होना चाहिए, option D. Question number 32, why is DC supply is necessary for synchronous motor operation, synchronous motor operation के लिए DC आप उरती क्यों आवाश्यक है, reduce the losses, start the motor initially, run the motor with overload, run the motor at synchronous speed, तो अभी देखिए, आप बात हो रही है, DC supply for synchronous motor, क्यों आशक्ता पड़ती है हमको, कि हम DC supply दे synchronous motor के लिए, हमें मालुम है, synchronous motor, एक ऐसा motor है, basically, जो constant speed पे काम करता है, कैसे काम करता है, constant speed पे काम करता है, और constant speed पे इसको run करने के लिए, हमें, जो supply देना होगा, synchronous motor को, वो हमें देना होगा, DC, तो इस question का जो answer होना चाहिए, that will be the, to run the motor at synchronous speed, will give a DC supply to a synchronous motor, question number 33, देखें यहां पस, बोल रहा है, what is the main disadvantage of nuclear plant, प्रमाडू सहीतर का मुख्या नुक्सान क्या है, disposal of waste, running cost is more, plant requires large space installed away from load center, तो basically हम बात करें, तो यहां बात हो रही है, nuclear power plant की, तो बोल रहा है, उसका main disadvantage क्या है, disposal of waste, running cost is more, मतलब जो भी waste होगा, उसको dispose करना, कचरे का जो निप्तान है, वो करना, वो हमारा main disadvantage है, कि इसका running cost जो ज़्यादा होता है, वो हमारा disadvantage है, कि बहुत ज़्यादा space लेता है, वो disadvantage है, कि load center से बहुत दूर में install करते हैं, वो disadvantage है, देखें यहां पस, basically जो nuclear power plant है, उसका main, जो feel होता है, वो होता है, हमारा radioactive element, क्या होता है, वो हमारा होता है, रेडियो element, radioactive element होता है, clear, और वो हमको मालुम है, that is very hazardous, तो उसको decompose करना, उसको dispose करना, इतना easy नहीं होता है, तो वो हमारे लिए, एक main concern होता है, जब हम जाते हैं, nuclear power plant के लिए, तो इन चारो ही option में यदि हम देखेंगे, तो जो main drawback निकल के आना चाहिए, इस question का, वो होना चाहिए, option A, तो option A, इस question का answer, option A यदि हम बात के हैं, तो option A, इस question का answer होना चाहिए, next, is the question number 34, which switch is operated at off-load condition, off-load की सिती में कौन सा स्विस अंचालित होता है, isolating switch, limit switch, two-way switch, push button switch, अच्छा question है, आँ देखी बोल रहा है यहां पर कि off-load condition, off-load condition पे कौन सा स्विच यहां पर operate होना चाहिए, ठीक है, तो basically यदि हम देखें यहां पर, तो जो हमारा isolating switch है, it is also known as the disconnecting switch, also isolating switch is also known as the disconnecting switch, clear है, और यह तभी operate होगा, it only operate on the off-load condition, यह सिर्फ off-load condition पर ही operate होगा, clear है, ठीक है, so this question का जो answer है, वो option A होना चाहिए, oscillating switch, question number 35, what is the advantage of non-conventional power generation, गैर परामपरिक भीली उपादन का क्या पाइदा है, more reliable, more efficient, low running, cost, reduced pollution, non-conventional, non-conventional power generation के बारे में बात हो रहा है, तो बोल रहा है कि उसका advantage क्या है, कुछ example है हम देखें, तो जैसे कि हम बात कर सकते हैं, यहाँ पर hydro है हम solar system के बारे में बात कर सकते हैं, solar power plant, hydro power plant, हम बात कर सकते हैं, wind power plant के बारे में, clear, तो यह सब जो आप यह इन plant को ध्यान देंगे यहाँ आपस, तो यह चारो option देंगे आप comparison करेंगे, तो आप यह पाएंगे कि जो सबसे जो effective advantage इस non-conventional sources में हो सकता है, वो हो सकता है pollution, तो कि इसमें pollution की जो amount है, वो बहुत कम होगी as compared to conventional source of power generation, इस question का जो answer है, वो होना चाहिए, option D, reduce pollution, question number 36, which method, which method of cable lying is suitable for congested area, भी भड़ वाले चेतरों के लिए cable बिचाने की कौन सी विदी विप्युक्त है, racks in air, duct pipes, along building, direct in ground, clear है, so इस question का जो answer होना चाहिए, that will be the duct pipes, question number 37, total instantaneous power supplied by three-phase AC supplied to a balanced RL load is, एक संतुलित RL load के लिए तीन चरण AC आपूर्ती द्वारा आपूर्ती की गई कुल ताक्षणिक बिजली है, zero constant pulsating with zero voltage, pulsating with non-zero average, तो देखें, यहां पर बात हो रही है, basically instantaneous power के, total instantaneous power supplied by three-phase AC supply to a balanced RL load, clear है, ध्यान दिजाएगा, important यहां पर क्या है, three-phase, three-phase AC supply दिया जा रहा है, एक RL load को, और क्या निकालने के लिए बोरा instantaneous power, again this is a conceptual based question, this question का जो answer होना चाहिए, that will be the option, be constant. question number 38, what is the function of conservator in transformer, transformer में conservator का कारी क्या है, prevent the moisture entry, transfer the heat to atmosphere, allow to release internal pressure, allow expansion of oil level due to the load variations, जो conservator होता है transformer में, basically load के variation के according, जो भी oil में increase या decrease होता है, मतलब oil में जो भी expansion, जो भी expansion या contraction होता है, ठीक है, तो उसको जो maintain करता है, ठीक है, यहां पर देखिए, allow expansion of oil level due to load variation, तो loads के variation के according, oil के level में जो changes होता है, उसको maintain करने का काम, पौन से component के दोरा होता है, that is the conservator, तो इस question का जो answer है, वो होना चाहिए, option D, question number 39, which device has very high input impedance, low noise output, good linearity, low inter electrode capacity, की sub-current में बहुत अधिक input परतिबादा, कम शोर निर्गत, अच्छी रहाखिता, और कम अंतर electrode चमता है, NPN transistor, PNP transistor, field effect transistor, union injection transistor, देखिए, बिसिकली यहां बोल रहे हैं कि ऐसा कौन सा component है, जिसका जो input impedance है, वो हाई होगा, noise output low होगा, linearity अच्छी होगी, low inter electrode होगा, so this is basically question, हमें यह पूश रहा है कि इन में से कौन सा ऐसा जो device है, जिसके यह characteristics होगी, so option C, field effect transistor, इस question का answer होना चाहिए, जो suit कर रहा है, as per the given question characteristics, question number 40, what is the function, what is the function of pen stock in hydro power station, पन बिजली station हों में pen stock का कारी क्या है, carries water away from powerhouse, discharges surplus water from reservoir, carries water to dam, carries water to turbine, this is again, आपका एक theory based question नहीं है, hydro power station में, जब हम इसके flow chart में जाएंगे, जब आप देखेंगे, महाँ पर pen stock जो होता है, basically जो हमारा reservoir होता है, तो reservoir से, जो water, reservoir यदि हम बात करें यहाँ पस, तो जो हमारा reservoir होता है, इससे एक pipe के थूँ क्या होगा यहाँ पर, माल लिजे कि यहाँ पर हमारा turbine लगा हुआ है, ठीक है, तो एक pipe के थूँ क्या होगा, हमारा जो water है, वो discharge का होगा, turbine में होगा, clear, that is given by the pen stock, तो यहाँ पर क्या होगा, as per this concept, इस question का जो answer होना चाहिए, pen stock carries water to turbines, question number 41, what is the possible range to measure the size of wire in standard wire gauge, standard wire gauge में तार के आकार को मापने की संभावी सीमा क्या है, इस question का जो answer हो होना चाहिए, option D, 0 to 36, question number 42, what part of magnetic path requires largest mmf, चुम्बकी path के किस भाग के लिए, सबसे बड़े mmf का शक्ता होती है, air gap coil inductance score, यदि हम magnetic path के बारे में बात करें, यदि हम एक magnetic path के बारे में यहाँ पर बात करें, ठीक है, clear, माल लेजे, इस प्रकार से हमने, supply दे दिये यहाँ पर, current number of turns, ठीक है, इसके वज़ा से क्या होगा यहाँ पर, now this flux will set up, अब देखिए, question बोल रहा है कि इनमें से कौन से part में, coil में, inductance में या core में, हमें largest mmf की requirement होगी, या air gap में, देखिए, basically यदि हम बात करें, यहाँ पर air gap का, तो किसी भी magnetic circuit का, यहाँ जो main concern होता है, वो है आपका reluctance, that is given by, L by A into mu, L is the length of the, you can say conductor, A cross sectional area, mu is the permeability, तो अभी आप देखेंगे, की, जो reluctance है, that is depending upon the length, ठीक है, यह दि air gap का length आप देखेंगे, ठीक है, air gap, तो air gap का जो length है, यदि वो ज़ादा होगा, तो जो reluctance होगा, वो भी क्या होगा, ज़ादा होगा, और reluctance ज़ादा होने की वज़ा से, हमें pore पो magnetize करने के लिए, largest mmf की requirement होगी, मतलब largest n into i की हमें requirement होगी, इसलिए, coil inductance और pore की comparison में, highest magnetic field create करने के लिए, हमें largest mmf की requirement होगी, for this air gap, तो इस question का जो answer होना चाहिए, that will be the option A, question number 43, which logic, which logic gate refers the truth table, सत्य तालिका किस logic gate को संदरवित करती है, if both input are 0, output is 1, if one input is 0, other is 1, the output is 1, if one input is 1, other output is 0, output is 1, and both the input is 1, and so the output is 0, so basically, यहाँ पर, इन दिये हुए option में से, एक NAND gate का ही, जो हमारा operation होगा, इस truth table को satisfy करेगा, so basically, इस question का जो answer है, वो होना चाहिए, option D, NAND gate, next question, अब आप देखेंगे, next question यहाँ पर बोल रहा है, five steps of, which steps of five's concept, refers to stand digestion, ठीक है, तो five s संकलपना में, निम्ड में से, कौन सा चरण मानकी करण को, इंगित करता है, step one, step two, step three, step four, यहाँ पर आप देखेंगे, जो five s का concept है, step one जो होता है, basically, यह represent करेगा, step one, represent the sorting out, so also known as Siri, step two, will represent the systematic arrangement, represent the systematic, represent the systematic arrangement, clear, that represent the systematic arrangement, अब step three के बार में यदी बात करें, this will represent the, shine, cleanness, shine, cleanliness, and step four, represent the, stand digestion, stand, digestion, so is question का जो answer होना चाहिए, that will be the option D, step four, what is the working temperature of filament lamp, question number 45, तन्तु लैब का कारेकारी तापमान, कितना होता है, 1500 degree centigrade, 18 degree centigrade, 2000 degree centigrade, या 2300 degree centigrade, so is question का जो answer होना चाहिए, that will be the 2300 degree centigrade, जो answer होना चाहिए, question number 46, what is the main advantage of class A amplifier, ठीक है, class A amplifier का मुख्य लाब क्या है, minimum signal to noise ratio losses, minimum distortion, maximum current game, maximum voltage game, so class A amplifier का जो main advantage होना चाहिए, that will be the minimum distortion, option number 47, it is advisable to start a DC series motor with some load, DC shrinkla motor को कुछ भार के सांथ, शुरू करने की सला दी जाती है, जिससे limit the flux, limit the current, limit the speed, avoid sparking, DC series motor जो होता है, DC series motor, यदि हम बात करें यहाँ पर, तो कुछ ना कुछ load के सांथ ही, हमें इसको start करना होता है, यदि कोई भी load नहीं होगा, मतलब load हमारा क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, तो DC series motor, आप यदि देख नहीं देंगे, तो series motor में, जो इसकी series winding है, और जो armature winding है, यह क्या होती है, आपस में series में होती है, connected, clear, ठीक, अब चुकिए load की value 0 है, यहाँ पस, तो load current की value क्या हो जाएगी, यहाँ पर 0 हो जाएगी, इसी प्रकार से, जो हमारा field current होगा, उसकी value 0 हो जाएगी, और field current के 0 होने की वज़ाद से, जो flux का amount है, वो भी कितना हो जाएगा, 0 हो जाएगा, और उसकी वज़ाद से, जो speed है, that becomes dangerously high, clear, तो इसलिए series motor की speed को limit करने के लिए, हमें कुछ न कुछ उसको load के साथ, start करना होता है, ठीक है, तो इस question का जो answer होना चाहिए, that is the option C, question number 48, calculate the, calculate the value of shunt resistance required to measure 10 milliampere with 1 milliampere meter, एक 10 milliampere meter के साथ, 10 milliampere मापने के लिए, आवश्यक shunt पत्रोत के मान की गणना केज़े, 3 ohm, 30 ohm, 0.3 ohm, 300 ohm, ठीक है, तो बिस एक लिए question में बोल रहा है कि, we need to find the value of shunt resistance, हमें shunt resistance की value निकालनी है, to measure the 10 milliampere with 1 milliampere meter, एक हमारा 1 milliampere का meter है, और उससे हमें कितना measure करना है, 10 milliampere, तो shunt resistance की value हमें find out करनी होगी यहापस, ठीक है, तो we need to find the value of shunt resistance, ठीक, तो अब इस shunt resistance की value को find out करने के लिए, यदि हम देखें हैं आपस, तो shunt resistance की value को find out करने के लिए, it will go by the formula, तो we need the value of this internal resistance of the, internal resistance of the meter, ठीक है, जो इस question में, जो इस question में हमें उतना clearly defined नहीं है, तो चूकि इस question का exactly answer find out करना, यहाँ पर, चूकि internal resistance की वज़ा से, possible दिखता हुआ नजर नहीं आ रहा है, इसलिए इस question का possible answer, हमारे site से अपलेबल नहीं है, question number 49, which transformer is used to measure high voltage installation, उच वोल्टेज पतिस्ठानों को मापने के लिए, किस transformer का OPO किया जाता है, first transformer, ignition transformer, potential transformer, constant voltage transformer, so transformer used to measure high voltage installation, high voltage installation को measure करने के लिए, we'll use the potential transformer, so इस question का जो answer है, वो होना चाहिए, option C, question number 50, how can the backup time of UPS be increased, UPS के backup समय को कैसे बढ़ा जा सकता है, increase the volt ampere rating of UPS, increase the ampere hour capacity of battery, decrease the ampere hour capacity of battery, none of the above, तो यहाँ पर देखे, आप backup के बारे में बात करा हैं, कि UPS का, UPS मतलब uninterrupted power supply, ठीक है, उसके backup time को हम कैसे increase कर सकते हैं, तो जब भी power failure होता है, तो हमारे system को, जो supply मिलता है, वो UPS के तुरू मिलता है, और UPS के अंदर में क्या होता है, बैटरी होती, जिसकी rating हम define करते हैं, ampere hour से, तो यदि हम ampere hour की capacity को, यदि हम increase कर देंगे, तो we can increase the backup time, तो इस question का जो answer होना चाहिए, that will be the option B, इस question paper का PDF डाउनलोड करने के लिए, मैंने आपको बताया था, कि आप हमारे app से डाउनलोड कर सकते हैं, app का link आपको निचे description में मिलेगा, app के अंदर आपको free study material के अंतरगत, question paper के साथ-साथ में video lectures भी बहुत सारे अविलेबल है, साथ ही free test series भी अविलेबल है, उनका भी link, बहुत सारे subject हैं, अलग-अलग subject के free test हमारे app के उपर अविलेबल है, उनका भी link मैं आपको निचे description में, और comment section में दे दिया हूँ, तो वो आप देखना भूलिएगा मत, इस video का अगला part देखने के लिए, आप यहाँ पर click कर लिजिएगा, और अपना feedback, अपना सुझाओ देना मत भूलेगा, आपको किस तरीके की material, study material या content की requirement है, आप हमें comment section में जरूर बताइए, thank you for watching, hope to see you in our next video, till then, take care guys.